अस्सलाम वालेकुम, आप सबका वेलकम मेरे चैनल पर। तो ये है मेरे बाहर का गार्डन जो थोड़े बहुत सूख गए हैं पौधे ठंड की वजह से और कोहरा बहुत ज़्यादा है और धूप बिल्कुल भी नहीं निकल रही है। और ये वाली वीडियो मेरी पहले की है, तो जब धूप बिल्कुल भी नहीं निकल रही थी ये तब की वीडियो है। तो चलिए अब हम किचन में चलते हैं और बनाते हैं, कुछ दिखाते हैं आप। तो आज हम बनाएंगे मटन का पाया, जो उसका पाया होता है और सिर होता है, सारा हम मिक्स करके बनाएंगे। तो इसको हमने साफ़ करके अच्छी तरीके से रख दिया था और इसके लिए हमने निकाले हैं मसाले। तो मसाले आप सब देख सकते हैं। तो इधर हमने मस्टर्ड ऑयल लिया है, आप कोई सा भी कुकिंग ऑयल ले सकते हैं। तो इसमें हम डाल देंगे तेज़पत्ते। तो तेल अभी थोड़ा सा कम हुआ था, हमने पहले ही डाल दिया है, तो थोड़ा सा हो जाए आपका तेल तभी आप डालें। तो ये बड़ी इलायची है, बड़ी इलायची को हमने बीच से खोल कर फिर डाल दिया है इसमें। तो मसाले को अच्छे से हम कड़क जाने देंगे, फिर हम डालेंगे इसमें प्याज। और प्याज में थोड़ी थोड़ी सी हरी हो गई थी तो उसको मैंने डाल दिया, उसका फ्लेवर अच्छा सा आ जाता है। भून लेंगे हल्का सा गोल्डन आ जाने तक। तो प्याज हमारी गोल्डन सी हो गई है, बहुत ज़्यादा डार्क नहीं हुई है, बस इतना ही हमको चाहिए। अब उसमें हम डाल देंगे अदरक लहसुन का पेस्ट। तो दो चम्मच हमने डाला है इसमें अदरक और लहसुन पिसा हुआ, और इसको भी हम थोड़ा सा भून लेंगे। तो ये आज जो हम बना रहे हैं इसको हमारे यहाँ कहते हैं कल्ला कहते हैं, मटन कल्ला और पाया भी कहते हैं। तो इसमें पाया भी रहता है मटन का और सिर भी रहता है, सारा कुछ। तो आपके यहाँ क्या कहते हैं ज़रूर बताइएगा हमको। तो हमारा अदरक लहसुन भुन चुका था, हमने इसमें डाल दिया सारा अपना ये पाया और वो उसका सिर जो होता है वो। तो इसको भी हम अच्छी तरीके से भून लेंगे। इसको थोड़ी देर के लिए हम ढक देंगे। पाँच मिनट के लिए हमने इसको ढक दिया था। तो देखते हैं अब। तो अब हमें इसकी भुनाई करनी है बहुत ही अच्छी तरीके से। जितनी अच्छे से आप भुनाई इसकी करेंगे उतना ही आपका ये मटन का कल्ला टेस्टी बनेगा। तो भुन चुका है बहुत ही अच्छे से। अब उसमें डाल देंगे कुछ मसाले। तो एक चम्मच भर के हमने इसमें डाल दिया धनिया पाउडर और एक चम्मच से थोड़ा सा कम हम इसमें डालेंगे लाल मिर्च पाउडर और आधा चम्मच से थोड़ा सा कम डालेंगे हम इसमें हल्दी पाउडर और आधा चम्मच डाल देंगे ज़ीरा पाउडर। तो तीखा आप अपने हिसाब से रख सकते हैं, कम या ज़्यादा कर सकते हैं। और इसी के साथ में हम डाल देंगे नमक। अब इसे भी हम थोड़ी देर के लिए भून लेते हैं ताकि हमारे मसाले भी अच्छे से भुन जाएं। और इसमें हम डाल देंगे थोड़ा सा पानी और फिर से इसकी भुनाई करेंगे। और अगर आपको सौंफ का फ्लेवर पसंद हो तो आप सौंफ भी डाल सकते हैं, मैं थोड़ा सा डालूंगी। अगर आपको पसंद हो तो डालें, वरना स्किप कर सकते हैं। पाया हमारा अच्छे से भुन चुका है, हम इसमें डाल देंगे पानी। इसको गलाएंगे अब हम। तो इसको हम कम से कम चार पाँच सीटी आने तक पकाएंगे।
पाँच छः सीटी आने के बाद हमने ढक्कन को खोला था तो देख सकते हैं आप सब, बहुत अच्छी तरीके से ये गल चुका है। तो अब हम इसकी भुनाई करेंगे ताकि ये सारा पानी इसका खुश्क हो जाए। फिर इसके बाद में हम इसमें ग्रेवी लगाएँगे तो इससे इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। तो एक मैं चेक करके देखती हूँ कि अच्छे से ये पका कि नहीं तो ये बहुत ही अच्छे से गल चुका है। तो इसको भी हम भूनते हैं और दिखाते हैं आप। तो कल्ला बहुत ही अच्छी तरीके से भुन चुका है और इसमें से बहुत ही अच्छी सी खुशबू भी आ रही है। अगर आप चाहें तो इसे ऐसे ही खा सकते हैं, पर इसमें हम थोड़ी सी ग्रेवी भी लगाएँगे। तो मैंने इसमें डाल दिया हरा धनिया और दो हरी मिर्चें। अगर आपको मिर्च ज़्यादा पसंद हो तीखा तो आप हरी मिर्च और डाल सकते हैं। और इसमें हम डाल देंगे पानी और इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा गरम मसाला। वो गरम मसाला मेरे घर का है, आप कोई सा भी डाल सकते हैं। तो इसे हम पाँच मिनट ढककर और पकाएँगे। बहुत ही ज़बरदस्त सा कल्ला हमारा बनकर तैयार हो चुका है। तो हमने इसके ऊपर डाल दिया थोड़ा सा भुना हुआ ज़ीरा तो इससे इसका फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है। बहुत ही कम मसालों से मैंने इसको बनाया है तो आप एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा तो आपको कुछ टेस्ट में फ़र्क नज़र आएगा और इसका टेस्ट आपको बहुत ही अच्छा लगेगा। ये रेसिपी आपको कैसी लगी ज़रूर बताइएगा और अगर आपको सिंपल और आसान सी रेसिपी चाहिए तो आप मेरे चैनल पर ज़रूर आएँ और अपना बहुत सारा ख्याल रखें, दुआ में मुझे भी याद रखें।